बीते कुछ सालों से bollywood में फिल्मों की सफलता तय करने का मापदंड बदल गया है। इस दौर की बड़ी से बड़ी हिट फिल्म भी थिएटर में मुश्किल से 100 दिन पार कर पाती है। हालांकि कुछ सालों पहले तक ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। यहाँ हम आपको bollywood की सबसे लंबे समय तक चलने वाली top 10 फिल्मों के बारे में ही बता रहे हैं। ये वो फिल्में हैं जिन्होंने सबसे लंबे वक्त तक थिएटर में लगे रहने का रिकॉर्ड बनाया है। mohabbatein, रिलीज डेट 27 अक्टूबर साल 2000। आदित्य चोपड़ा निर्देशित इस फिल्म के जरिए लोगों ने पहली बार bollywood के शहंशाह अमिताभ बच्चन और बादशाह shahrukh khan को एक साथ पर्दे पर देखा था। इन दोनों के अलावा इस फिल्म में जिमी शेरगिल, उदय चोपड़ा, जुगल हंसराज, प्रीति झिंगियानी, शमिता शेट्टी और किम शर्मा भी नजर आए थे। ये फिल्म अगले 50 हफ्तों तक कई सिनेमा घरों में चलती रही। kaho na pyaar hai, रिलीज डेट 14 जनवरी साल 2000। राकेश रोशन निर्देशित फिल्म kaho na pyaar hai के जरिए ऋतिक रोशन और अमीषा पटेल ने डेब्यू किया था। इस लव स्टोरी के जरिए ऋतिक रातों रात युवाओं, खासकर लड़कियों के पसंदीदा हो गए थे। रिलीज के बाद ये फिल्म अगले 50 हफ्तों तक थिएटर्स में रही थी। Raja Hindustani, release date 15 नवंबर 1996। Aamir Khan और करिश्मा कपूर अभिनीत raja hindustani में एक अमीर घर की लड़की और गरीब टैक्सी ड्राइवर की प्रेम कथा दिखाई गई थी। रिलीज होने के बाद ये फिल्म करीब अगले साल भर तक सिनेमाघरों में लगी रही। hum aapke hai kaun, रिलीज डेट 5 अगस्त 1994। सूरज बड़जात्या और salman khan की जोड़ी की इस दूसरी फिल्म ने उस वक्त सफलता के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। फिल्म में हीरोइन का रोल माधुरी दीक्षित ने निभाया था, जो कि काफी लोकप्रिय हुआ था। ये फिल्म अगले एक साल तक देश के कई सिनेमाघरों में चलती रही थी। maine pyar kiya, रिलीज डेट 29 दिसंबर 1979। सूरज बड़जात्या निर्देशित इस फिल्म को आज भी bollywood की सबसे आदर्श प्रेम कथा में से एक माना जाता है। इस फिल्म के जरिए ही सूरज ने निर्देशक के रूप में अपने करियर की शुरुआत की थी। वहीं salman khan की बतौर हीरो ये पहली फिल्म थी। ये फिल्म अगले एक साल तक देश के कई सिनेमाघरों में चलती रही।
Kismet, release date 1943। Kismat को भारत की पहली ब्लॉकबस्टर फिल्म माना जाता है। ये फिल्म साल 1943 में रिलीज हुई थी और अगले 187 हफ्तों यानी करीब 3 साल तक कलकत्ता के रॉक्सी सिनेमा में चलती रही। अशोक कुमार और मुमताज शांति अभिनीत इस फिल्म के नाम सबसे ज्यादा वक्त चलने का रिकॉर्ड कायम रहा। mughal e azam, release date 5 अगस्त 1960। आसिफ की mughal e azam में सलीम और अनारकली की दुखद प्रेम कथा दिखाई गई थी। ये फिल्म दिलीप कुमार, मधुबाला और पृथ्वीराज कपूर के जबरदस्त अभिनय के अलावा अपने भव्य सेट्स और शानदार संगीत के लिए जानी जाती है और अब तक की सबसे महंगी फिल्मों में से एक थी। साल 1960 में फिल्म रिलीज हुई। ये फिल्म अगले 3 साल तक थिएटर्स में लगी रही। अगले 15 सालों तक ये फिल्म भारत की सबसे ज्यादा वक्त तक चलने वाली फिल्म बनी रही। sholay, रिलीज डेट 15 अगस्त 1975। रमेश सिप्पी निर्देशित फिल्म sholay भारत की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर फिल्मों में से एक मानी जाती है। रिलीज होने के बाद इस फिल्म ने अपने दौर में सफलता के नए कीर्तिमान स्थापित किए थे। मुंबई के मिनर्वा थिएटर में ये फिल्म करीब 286 हफ्तों तक यानी 5 साल से ज्यादा वक्त तक चली थी। इस फिल्म के प्रमुख सितारे अमिताभ बच्चन, धर्मेंद्र, संजीव कुमार, हेमा मालिनी, जया भादुरी और अमजद खान थे। उनके निभाए जय, वीरू, ठाकुर, बसंती और गब्बर जैसे किरदारों को लोग आज भी नहीं भूल पाए हैं। dilwale dulhaniya le jayenge. आदित्य चोपड़ा निर्देशित फिल्म dilwale dulhaniya le jayenge साल 1995 में रिलीज हुई थी। ये फिल्म भारतीय सिनेमा की सबसे ज्यादा चलने वाली फिल्म है। मुंबई के मराठा मंदिर सिनेमा में इस फिल्म को चलते हुए 1225 हफ्तों से ज्यादा हो चुके हैं। अभी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी न्यूज़ देखने के लिए। फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ। Bye bye.